गाइस, हमने अपने लिंक्ड लिस्ट के डिस्कशन में काफ़ी बात करी। हमने देखा कि सिंगली लिंक्ड लिस्ट क्या होती है, जिसमें कि एक नॉर्मल सी लिंक्ड लिस्ट थी। हमने देखा था कि एक हमारा नोड होता है, अगर मैं यहाँ पर आ जाऊँ तो यहाँ पर देखो एक हमारा नोड होता है, उसका जो नेक्स्ट होता है वो अगले नोड को पॉइंट करता है एंड सो ऑन अनटिल हम नल फाइंड ना कर लें, यानी कि जो हमारा लास्ट नोड होता है वो पॉइंट करता है नल की तरफ। हमारे पास एक पॉइंटर होता है पहले नोड को पॉइंट करते हुए। ये हमने यहाँ पर लिंक्ड लिस्ट में देखा था। हमने तमाम ऑपरेशंस देखे थे जिसमें कि हमने इंसर्शन देखा था, डिलीशन देखा था, सर्च भी देखा था। आप ट्रैवर्स करते रहें और जैसे एलिमेंट मिल जाए आप रुक जाएं, तो ये सारे काम आप लोग कर सकते हैं। लेकिन हम लोगों ने उसके बाद सर्कुलर लिंक्ड लिस्ट में ये समझा था कि ये जो सारे ऑपरेशंस होते हैं ये किसी भी तरह की लिंक्ड लिस्ट आप बना लें सिमिलर ही होते हैं। अगर मैं कल नई लिंक्ड लिस्ट बना दूं जिसमें let us say for some weird reason जो दूसरा पॉइंटर है वो पॉइंट कर रहा है फर्स्ट वाले एलिमेंट को और एक और पॉइंटर है जो कि पॉइंट कर रहा है आ, कहीं और एंड सो ऑन, मतलब मैं अगर एक रैंडम सा कोई पैटर्न लेकर आ जाऊँ आप लोगों के सामने तो उसमें भी इंसर्शन, डिलीशन, सर्च, इस तरह के जो ऑपरेशंस हैं वो करने में आप लोगों को उन्हीं कॉन्सेप्ट का उपयोग होगा जो कि आप लोगों ने सिंगली लिंक्ड लिस्ट में, सर्कुलर लिंक्ड लिस्ट में और Doubly linked list में करना है। तो कहने का मेरा मतलब यहाँ पर ये है कि अगर मैं एक नई लिंक्ड लिस्ट बना दूं जिसको मैं Doubly linked list कहूँ, तो जो चीज़ें होने वाली हैं वो एकदम सिमिलर होने वाली हैं। अब यहाँ पर मेरे पास एक पॉइंटर मेरे पास होगा जो कि हेड को पॉइंट करता होगा, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ हेड। ये एक पॉइंटर है जो कि मुझे इस लिंक्ड लिस्ट का एक्सेस देता है, यानी कि मैं इस लिंक्ड लिस्ट को इस्तेमाल कर सकता हूँ इस हेड पॉइंटर की मदद से जो कि फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा है। उसके बाद मैं इसका जो नेक्स्ट है वहाँ पर जा सकता हूँ। तो इसमें तीन चीज़ें हैं, जैसे कि हमने देखा था कि हमारा स्ट्रक्चर था उसमें डेटा और नेक्स्ट नोड था। इसमें एक तो प्रीवियस नोड है और एक नेक्स्ट नोड का पॉइंटर है। ये एक पॉइंटर है, ये एक पॉइंटर है और ये इंट है, ठीक है। और ये कौन सा पॉइंटर है? ये स्ट्रक्ट नोड स्टार पॉइंटर है और ये स्ट्रक्ट नोड है, ठीक है। पूरा ये जो है ये स्ट्रक्ट नोड है, ये तो आपको पता ही होगा। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर आप लोगों ने ये जो फिगर है इसको देखकर पता लगा लिया होगा Doubly linked list क्या होती है, मुझे समझाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पहला नोड है, इसमें दो चीज़ें हैं आपके पास। एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये है कि आपका प्रीवियस वाला जो नोड है वो क्या है, ये भी आपको पता चल सकता है। तो अगर आप लोग फॉर सम रीज़न यहाँ पर आपने पॉइंटर को पॉइंट करा देते हो तब आप पीछे भी जा सकते हो। आप या तो यहाँ जा सकते हो या फिर यहाँ जा सकते हो। पहले क्या होता था, पहले आप सिर्फ आगे बढ़ सकते थे, एक बार आपने पॉइंटर को चला दिया पीछे नहीं उसको ला सकते। यहाँ पर बहुत सारे यूजेस होते हैं Doubly linked list के, और वन ऑफ द यूजेस इसकी आप लोग इसको रिवर्स कर सकते हैं बड़े आराम से पॉइंटर्स को अदला बदली करके।
और उसी के साथ साथ अगर आपके पास पॉइंटर होगा लास्ट वाले नोड का तो आप इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में दोनों डायरेक्शन में चल सकते हो। और भी बहुत सारे यूजेस होते हैं, कभी मैं आप लोगों को लिंक लिस्ट की प्रैक्टिस सेट्स वगैरह करवा दूंगा। अभी यहाँ पर जो हमारा मेन फोकस है वो है लिंक, Doubly linked list को समझना, और लिंक्ड लिस्ट इन जनरल को हम समझ चुके हैं। तो यहाँ पर जैसे कि हमने देखा कि एक नेक्स्ट वाला पॉइंटर है, एक प्रीवियस वाला पॉइंटर है, जो कि प्रीवियस नोड को पॉइंट कर रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो हमारा पहला नोड है जो कि हेड नोड है, वो उसका जो प्रीवियस है वो पॉइंट कर रहा है नल की तरफ। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये हेड नोड है, ठीक है। तो अगर मेरे पास एक पॉइंटर है और मुझे पता लगाना है वो हेड नोड है कि नहीं है, तो मैं डायरेक्टली उसके प्रीवियस को एक्सेस करके पता लगा सकता हूँ कि वो हेड नोड इस लिंक्ड लिस्ट का है या नहीं है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर मुझे लास्ट वाला नोड का एक पॉइंटर मिल जाता है तो मैं उसके नेक्स्ट का पता लगा सकता हूँ वो नल है या नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास ये जो Doubly linked list है वो कुछ इस तरह से होती है। ये एक पॉइंटर है, ये एक पॉइंटर है, ये पॉइंट कर रहा है नल की तरफ, इसका नेक्स्ट पॉइंट कर रहा है इधर, और इसका जो नेक्स्ट है वो पॉइंट कर रहा है इस नोड को। तो मैंने जब यहाँ पर ऐसे बनाया है तो इसका मतलब ये कि इस नोड को पॉइंट कर रहा है। मैं यहाँ पर एरोज़ को थोड़ा सा चेंज करूँगा थोड़ा कन्फ्यूजन अवॉइड करने के लिए, और आप भी समझोगे मैंने ऐसा क्यों किया है। मैं ज़रा सा इसको ऐसे कर देता हूँ क्योंकि ये जो एरो है इस पॉइंटर को पॉइंट नहीं कर रहा है, ये पॉइंट कर रहा है इस पूरे नोड को। तो मैं ज़रा सा इसको ऐसे बना देता हूँ। आपको बहुत सारी बुक्स में, अलग-अलग ऑनलाइन रेफरेंसेस में ये नोड जो है ऐसे बने हुए मिलेंगे जैसे मैंने ये बना रखे हैं, बट मैं इसको थोड़ा पीछे लेके जा रहा हूँ क्योंकि ये जो पॉइंटर है ये पॉइंट कर रहा है इस नोड को, ठीक है। ये इस नोड को पॉइंट कर रहा है, ये इसके नोड के पॉइंटर को पॉइंट नहीं कर रहा है। तो इस कन्फ्यूजन को ज़रा सा अवॉइड करने के लिए मैं ऐसे इसको बना देता हूँ। तो ये इस पूरे नोड को पॉइंट कर रहा है। जब हम एक पॉइंटर की बात करते हैं तो वो ना ही तो डेटा को पॉइंट करता है, ना ही इसके प्रीवियस को पॉइंट करता है, ना ही नेक्स्ट, इस पूरे नोड को पॉइंट करता है। तो अगर हम हेड की बात कर रहे हैं, हेड कोई इस पॉइंटर को पॉइंट नहीं कर रहा है, हेड इस डेटा को भी पॉइंट नहीं कर रहा है, हेड इस पूरे नोड को पॉइंट कर रहा है। यानी कि अगर मैं हेड का डेटा बोलूँगा तो 23 मिलेगा, हेड का प्रीवियस बोलूँगा तो नल मिलेगा, और हेड का नेक्स्ट बोलूँगा तो ये पूरा नोड मिलेगा, क्योंकि हेड का जो नेक्स्ट है वो इस पूरे नोड को पॉइंट कर रहा है। I hope आप लोगों को समझने में आसानी हो रही होगी क्योंकि आप लोगों ने एक्सेस कर रखी है ये वाली playlist. अगर आपने नहीं कर रखी है तो डेफिनेटली आप लोगों को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होगी अगर आप लोग एक बिगिनर हो तो। तो अगर आप एक बिगिनर हो और ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो that might not be very useful, इसलिए मैं कहता हूँ यहाँ क्लिक करके इस playlist को बुकमार्क करो, यहाँ क्लिक करके सेव करो। बहुत सारे लोगों ने करी है एक्सेस, बट तब भी जितने लोगों ने कोर्स उठाया है यहाँ से सबने एक्सेस नहीं करी है। मैं चाहता हूँ सब एक्सेस करें, बुकमार्क करें। और यहाँ पर मैं वापस आऊँगा अपनी वन नोट में और आप लोगों को बताता हूँ आगे की कहानी, ठीक है। तो इसको बनाएंगे कैसे, क्योंकि जब इम्प्लीमेंटेशन होगा तब हम डेफिनेटली कोड लिखना चाहेंगे और हम नहीं चाहेंगे कि ये डायग्राम वगैरह हम बनाएं। तो एक बार मैं इसका कोड लिख दूंगा तो आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, पेन बदलूंगा ताकि थोड़ा सा एक्साइटमेंट बना रहे, और मैं रेड पेन यूज़ करता हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर मैं सिंपली क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड और जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बना के दिखाया था कि इसमें एक इंट डेटा होता है। अब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा चीज़ क्या होगी, यहाँ पर हमारे पास एक स्ट्रक्ट नोड स्टार प्रीवियस होगा, struct node star prev, prev मतलब प्रीवियस, यानी कि एक नोड स्टार टाइप का स्ट्रक्ट नोड टाइप का पॉइंटर, ठीक है, स्ट्रक्ट नोड टाइप का पॉइंटर जो कि स्ट्रक्ट नोड टाइप के स्ट्रक्चर को पॉइंट कर पाएगा। सिमिलरली एक और structure pointer struct node star और नेक्स्ट। पहले हमारे पास सिर्फ नेक्स्ट होता था, अब हमारे पास प्रीवियस भी है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है, बस इतना सा डिफरेंस है। ये एक्स्ट्रा लाइन ऐड हो गई है यहाँ पर, ठीक है। और ये एक्स्ट्रा लाइन जो ऐड हुई है वो हमको एक फ़ायदा ये दे रही है कि हम आगे और पीछे दोनों तरफ जा सकते हैं। लेकिन आप लोग सोचोगे कि यार पहले ऐसा क्यों नहीं कर लिया हमने, सिंगली linked list को देखा ही क्यों था। देखो यहाँ पर इसका एक सबसे बड़ा कॉन ये है कि जितने नोड्स मैं ऐड करते जा रहा हूँ मुझे ये एक्स्ट्रा स्पेस लग रही है, तो ये एक्स्ट्रा स्पेस की कॉस्ट पे मुझे दोनों साइड का ट्रैवर्सल मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि मैं Doubly linked list को हमेशा यूज़ करूँगा, कभी-कभी अगर मुझे सिर्फ आगे जाना है और यूज़ केस जो है वो मुझे सिंगली linked list को यूज़ करना मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, अगर मुझे लग रहा है कि ये ज़्यादा फीजिबल रहेगा तो मैं सिंगली linked list यूज़ करूँगा। अगर मुझे लगता है कि कभी मुझे पीछे नहीं मुड़ना है और आगे आगे ही चलना है, या फिर अगर मेरे पास मेमोरी कंस्ट्रेंट्स हैं, तो मैं अपनी सिंगली linked list से ही खुश रहूँगा। Doubly linked list में आप तब आते हैं जब आपको आगे पीछे दोनों दिशा में जाना पड़ सकता है। सबसे बढ़िया बात यह है कि एक पॉइंटर जो इधर ट्रैवल कर रहा है वो अपना मूड बदल के इधर ट्रैवल करना भी स्टार्ट कर सकता है, ठीक है, दोनों साइड ट्रैवल कर सकता है, क्योंकि आप पी पी का एरो करके ऐसे कर सकते हो प्रेव, और आप पहुंच जाओगे पीछे वाले नोड में और आप दोनों दिशा में चल सकते हो, ठीक है। तो ये बस मैं आप लोगों को ये बात बता रहा था। अब ये हमारे पास एक बार कोड आ गया तो हम बना सकते हैं अपनी Doubly linked list को। अब Doubly linked list को जब आप बनाओगे तो आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आप नोड्स बना लोगे। मान लो आपने ये नोड बना लिया, ठीक है, आपने मैलॉक की मदद से ये बना लिया। मैं इसको एन वन बोल देता हूँ, इस नोड को नोड वन, इसको एन टू बोल देता हूँ, इसको एन थ्री बोल देता हूँ और इसको एन फोर बोल देता हूँ। मान लो मैंने कुछ इस तरह से लिखा, मैंने कहा कि यार देखो struct node star N one, और कैपिटल में तो कैपिटल ही रहने देता हूँ, कोई बात नहीं, N one equal to struct node star malloc. मैं यहाँ पर थोड़ा इसको ऐसे लिख रहा हूँ, आप एक पॉइंटर ले लो of type struct node star और आप मैलॉक को यहाँ पर यूज़ करके डायनामिकली मेमोरी एलोकेट कर सकते हो, जैसे आपने यहाँ पर की है। कहाँ पर? अरे हमने की थी यहाँ पर यार, आ, मैंने आप लोगों को बताया था, मैंने कोड में आप लोगों को बताया था इनफैक्ट, तो आप लोग जो मेरी वेबसाइट है उससे कोड देख लेना। और सिमिलर रहेगा स्ट्रक्ट नोड स्टार और उसके बाद मैलॉक के अंदर size of struct node star. मैं बहुत लंबा लिखना नहीं चाहता इसलिए मैंने इसको सस्ते में निपटा दिया, ठीक है। सिमिलरली आप लोग एन टू के लिए भी ये कर सकते हो, एन थ्री के लिए भी कर सकते हो, एन फोर के लिए भी कर सकते हो। फिर आप क्या करोगे, एक बार आपने क्रिएट कर दिए नोट्स, क्रिएट नोट्स लिख देता हूँ यहाँ पर, फिर आपको लिंक करना पड़ेगा नोट्स को, तो मैं एक कमेंट लिख रहा हूँ यहाँ पर लिंक नोट्स, और आप लिंक कैसे करोगे नोड्स को? आप लिंक करोगे नोड्स को कुछ इस तरह से, आप कहोगे कि भाई देखो एन वन का जो नेक्स्ट है वो एन टू है, ठीक है। सबसे पहले एन वन का जो नेक्स्ट है वो आप कहोगे एन टू हो जाए, कैपिटल है तो कैपिटल ही रहने देते हैं, एन टू हो जाए, एन वन का प्रीवियस जो है वो क्या हो जाए, नल हो जाए, ठीक है। तो आपको सिमिलरली एन टू के साथ भी करना है, एन टू का प्रीवियस एन वन है, एन टू का नेक्स्ट एन थ्री है, एन थ्री का प्रीवियस एन टू है, एन थ्री का नेक्स्ट एन फोर है। ये करके आप लोगों को कोड बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि ये आपको बना के दिखा दूंगा और आप ट्रैवर्सल भी कर सकते हो, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को एक चैलेंज देना चाहता हूँ। एक बार आपने ये बना लिया ना, एक बार ये स्ट्रक्चर बना के आपने ये कोड बना लिया, यानी कि आपने क्रिएट नोड कर लिया, लिंक नोड्स कर लिया, ये एक बार जैसे आपने कर लिया, मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि आप लोग एक ऐसा फंक्शन लिखो जो कि सबसे पहले इसको इस डायरेक्शन में ट्रैवर्स करता हो, फिर एक बार आपका पॉइंटर यहाँ पहुँच जाता है तो वापस आके फिर से ट्रैवर्स करता हूँ, यानी कि एक बार सीधी लिंक लिस्ट यहाँ पर आपको प्रिंट होती हुई दिखे, फिर आप लोगों को उल्टी लिंक लिस्ट प्रिंट होती हुई दिखे। तो ये आप लोग प्रोग्राम मुझे लिख कर दिखाना, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता मैं इसको। Doubly linked list is very straightforward, believe me, हमने बहुत टाइम स्पेंड कर लिया लिंक लिस्ट में। मैं यहाँ पर इस कोर्स में मेरा सबसे बड़ा टारगेट ये है कि अननेसेसरी मैं इसको लेंदी नहीं बनाना चाहता। मैं चाहता हूँ कोई इंसान अगर आ रहा है यहाँ से लेके देख रहा है नीचे की तरफ, तो मैं एक ऑप्टिमल प्रैक्टिस के साथ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ प्रैक्टिस नहीं कराऊंगा, मैंने प्रैक्टिस सेट भी इसमें डाले हुए हैं, आप लोग देख लो, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के सॉल्व क्वेश्चन डाले हुए हैं मैंने। मैं चाहता हूँ कि ऑप्टिमल प्रैक्टिस के साथ और रियलिस्टिक टाइम में जो बंदा है वो इसको फिनिश कर सके कोर्स को, मेरा ये टारगेट रह रहा है। और नोट्स मैं जो है बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा, आप लोग हो सकता है जब वीडियो देख रहे हो तो आपको मिल जाए डिस्क्रिप्शन में नोट्स। मेरे लिए इमीडिएटली नहीं हो पाता है कभी कभी पॉसिबल नोट्स डालना, क्योंकि मुझे स्कैन करके और उसकी पीडीएफ बनाने में टाइम लग जाता है, तो मैं वीडियो पहले डाल देता हूँ और कुछ घंटों का टाइम मैं लेता हूँ अपना और उसके बाद नोट्स डालता हूँ। तो आप आके चेक करना, नोट्स आपको मिल जाएंगे, मैंने आप लोगों के लिए बना रखे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको नहीं मिलेंगे। मैं यहाँ पर वीडियो को प्रायोरिटाइज़ कर रहा हूँ अभी, और आई होप कि आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही हैं। आप कुछ घंटे बस पेशेंस रख के वेट कर लिया करो यार, क्योंकि मैं इमीडिएटली नहीं डाल पाता हूँ नोट्स। लोग एक्सपेक्ट करते हैं जैसे मैंने वीडियो डाला मैं नोट्स भी डाल दूँ, कोड भी डाल दूँ। कोड वैसे मैं डाल देता हूँ इमीडिएटली, आजकल सारे कोड मैं डाल रहा हूँ, मैंने फीडबैक बहुत अच्छी तरह से लिया है आप लोगों का। तो चलो हम लोग क्या करेंगे, अब लिंक लिस्ट के टॉपिक को यहाँ पर जो है रैप अप करेंगे और बाद में आएंगे हम लोग लिंक लिस्ट पर रिटर्न करेंगे और उसके बाद हम लोग जो है इसको देखेंगे। बट Doubly linked list आप लोगों को कोड करना है, और मैं यहाँ पर आप लोगों को एक बात बोल रहा हूँ कि आप कोड किए बिना आगे प्लीज़ मत बढ़ना। ये कोड जो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है ये आप लोग जो है ये लिखो, ठीक है। और अगर इनकेस आपको चाहिए वीडियो कोड का, मुझे नहीं लगता इंपॉर्टेंट है वीडियो कोड का, ये आप लिख लोगे, बना लोगे, नोट्स कनेक्ट कर लोगे, अगर बाय एनी चांस आपको चाहिए तो अगर आ जाते हैं करीब 20-25 कमेंट कि यार हमें कोड भी चाहिए तो मैं कोड भी लिख दूंगा। वैसे मैंने यहाँ पर कोड लिख दिया है, बस आपको जो है एक सी फाइल में इसको लिखना है। आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। playlist को ज़रूर एक्सेस करना, और अगर आप चाहते हैं मैं इस तरह के कोर्सेज बनाता रहूँ, डालता रहूँ, डेटा स्ट्रक्चर का कोर्स डाला, और भी अगर आप चाहते हैं आते रहें तो प्लीज़ इस playlist को शेयर कर दिया करो। इंस्टाग्राम वगैरह का लिंक मैंने नीचे पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जब आप इंस्टाग्राम पर शेयर करते हो तो मुझे टैग करना मत भूलना, क्योंकि जब आप टैग करते हो तो मैं आप लोगों की स्टोरी को वापस से शेयर कर पाता हूँ। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.